साथियों, KV Techniques channel पर आपका स्वागत है। अगर आप मध्य प्रदेश से हैं या मध्य प्रदेश के कर्मचारी हैं तो आप चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए और पास वाली बेल पर प्रेस कर दीजिए, जिससे जब भी वीडियो अपलोड किया जाएगा सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। तो साथियों, बिना समय गंवाए जानकारी को स्टार्ट करते हैं।
साथियों, आज हम कोर्स-4 मॉड्यूल-4 पर चर्चा करेंगे और प्रश्नोत्तरी से संबंधित शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में जेंडर आयामों का समाकलन गतिविधि 1 6 में से 6 नंबर कैसे लाते हैं ये भी देखेंगे।
दोस्तों, जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। आपका लाइक करना और सब्सक्राइब करना ही हमारी मेहनत का फल है।
इस प्रश्नोत्तरी के जवाब आपकी सुविधा के लिए दिए गए हैं। आप सभी शिक्षक साथियों से रिक्वेस्ट है कि आप कोर्स को पूरा समय दें और महत्वपूर्ण बिंदुओं को अपने डायरी में नोट भी करें, क्योंकि निष्ठा ऑनलाइन प्रशिक्षण में सभी 18 कोर्स पूर्ण हो जाएंगे तब सभी की ऑनलाइन एग्जाम आयोजित की जाएगी और उसमें 60% अंक लाना अनिवार्य है। ऐसा न करने पर हो सकता है पुनः ट्रेनिंग लेना पड़ेगी या और कोई मुसीबत आ जाए। इसलिए आप हर मॉड्यूल को महत्वपूर्ण जानकारी को अपनी डायरी में नोट करें, क्योंकि जब आवश्यकता पड़ेगी तब इन 18 कोर्स की लिंक को हटा ली जाएगी। तो साथियों, बिना समय गवाए जानकारी को स्टार्ट करते हैं। गतिविधि 1, रूढ़िगत धारणाएं। ये निम्नलिखित में से कौन सी रूढ़िगत धारणाएं आमतौर पर पुरुष, महिला या दोनों से जुड़ी हुई है? इनके ऊपर अपने पास प्रश्न आएंगे, देखते हैं और लगाते हैं कि सही कौन से और कितने में से कितने नंबर हमें आते हैं। आगे बढ़ते हैं। निडर और बहादुर, ये रूढ़िगत धारणाएं। तो जो धारणाएं बनी हुई है, पहला दोनों पुरुष या स्त्री, निडर और बहादुर। हम रूढ़िगत धारणाओं के आधार पर अगर उत्तर लगाते हैं निडर और बहादुर में से, तो अधिकतर पुरुष माना जाता है, अपन पुरुष पे लगाते हैं और आगे बढ़ते हैं। अगला है आश्रित, क्योंकि ये पूरा टॉपिक रूढ़िगत आधार पर है, इसलिए आश्रित में पुरुष, दोनों और स्त्री। तो आश्रित में अधिकतर माना जाता है कि स्त्री आश्रित रहती है, इसलिए स्त्री पर राइट मारेंगे और आगे बढ़ेंगे। शक्तिशाली, स्त्री, पुरुष और दोनों, तो पुरुष को शक्तिशाली माना जाता है, इसलिए पुरुष को राइट मारेंगे और आगे बढ़ेंगे। सक्षम, दोनों स्त्री और पुरुष, तो रूढ़िगत धारणा के अनुसार पुरुष को सक्षम माना जाता है, इसलिए इसे हम क्लिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। निर्णय लेना, पुरुष, स्त्री और दोनों, रूढ़िगत धारणाओं के अनुसार पुरुष निर्णय लेने में अधिक सक्षम होता है, इसलिए पुरुष पर राइट मारेंगे और आगे बढ़ेंगे। भावुक, पुरुष, स्त्री और दोनों, रूढ़िगत धारणाओं के अनुसार स्त्री भावुक रहती है, इसलिए स्त्री को क्लिक करेंगे और आगे बढ़ते हैं। ये हमारे सामने गतिविधि 1, रूढ़िगत धारणाओं की पहचान करना। हमारे पास स्कोर आ गया 6 में से 6 नंबर।
साथियों, इस जानकारी को, इस वीडियो को अब अपने अधिक से अधिक शिक्षक साथियों में शेयर कीजिए, जिससे यह जानकारी उनके पास भी पहुंचे। तो मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, नए प्रश्नोत्तरी के साथ।
दोस्तों, वीडियो के इस टॉपिक पर अपने विचार व्यक्त करना ना भूलें। जाते जाते इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए व पास वाले बेल पर प्रेस कीजिए, जिससे जब भी वीडियो अपलोड किया जाएगा सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। इस चैनल के अगर अदर वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी आपके सामने चल रहे हैं, उनको देखिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। Thank you.